सो हेलो एवरीवन, ये आज के दिन का पहला वीडियो है और एज़ यूजुअल Q1 के रिजल्ट्स का सिलसिला लगातार जारी है। आप वीडियो देखोगे लगातार q1 result का सिलसिला स्टार्ट है और आज भी उसी के बारे में बातचीत होने वाली है। तो सबसे पहले तो ये देख लो 769 सब्सक्राइबर्स हैं और 800 का टारगेट है यार, मतलब अराउंड 770 हो चुके हैं, 31 सब्सक्राइबर और चाहिए। तो यार सब्सक्राइब करो चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करके डेफिनेटली ऑल पे ज़रूर से सेट कर देना। मैं आगे बढ़ूंगा, बात करेंगे rvnl के बारे में, मतलब rail Vikas Nigam Ltd के बारे में बात करेंगे और इसके q1 के नंबर्स के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले ये देख सकते हो इसके q1 के नंबर्स हैं। तो पहले मैं आपको ये दिखा दूं कि आपको ये जो q1 के नंबर्स का ये जो पीडीएफ मैंने आपको दिखाया वो आपको कहाँ से मिलेगा। इसके लिए आपको आना है बीएसई के वेबसाइट पर, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, rvnl लिखना है, नीचे आना है, यहाँ पे जाना है, नीचे आना है, रिजल्ट पे इस पीडीएफ पे क्लिक करना है एंड ये आपका ओपन हो जाएगा। आपको पेज नंबर 8 पे आ जाना है और यहाँ पे अगर आप देखोगे ये टेढ़ा है, ठीक है, आ, बहुत छोटा-छोटा लिखा हुआ है, ठीक है यार, आ, मैं सही बताऊँ ऐसा ही होता है। और ख़ासकर मतलब अगर कोई कंपनी जो है पब्लिक मतलब sector I mean government company है, ठीक है, जिसके ज़्यादातर स्टेक जो है, जैसे अगर आप rvnl के देखोगे तो प्रेसिडेंट के पास है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास है। तो आ, मतलब उनमें जो है जो गवर्नमेंट वाली कंपनीज होती है, ठीक है, उनमें जो है स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड एक ही पेज पे अगल बगल दे देते हैं। तो यार ये मैं बोलूँगा यार कि इसे ऐसा मत करा करो यार, अलग-अलग पेज पे दिया करो जैसे नॉर्मल कंपनीज देते हैं। तो इससे जो होता है फ़ायदा भी होता है कि यार हमें भी थोड़ा फ़ायदा हो जाता है कि यार आसानी रहती है, नहीं तो यार फिर आप ही बोलो एक बार इधर दिखाओ, फिर उसके बाद इस तरह से इसको स्लाइड करो, फिर यहाँ पे आओ, फिर ये दिखाओ, फिर इधर चलो, फिर इधर चलो, इधर उधर करते रहो, है ना। तो वो चीज़ है। बाकी ठीक है यार, जो भी बातें हैं ठीक है होती रहेंगी। पहले दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें कि इस वीडियो में जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे and quarter on quarter basis पे, दोनों बेसिस पे कंपेयर करेंगे। बट मेरा जो प्रायोरिटी होता है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस के तरफ होता है ज़्यादा, ठीक है। दूसरी बात कि यहाँ पे जो भी नंबर्स मैं डिस्कस करूँगा वो कंसोलिडेटेड नंबर्स होंगे, ठीक है। तीसरी बात कि यहाँ पे जो भी नंबर्स लिखे हुए हैं वो नंबर्स रुपीज़ करोड़ में है, ठीक है, आप देख सकते हो रुपीज़ इन करोड़, ठीक है। और चौथी बात, जो सीक्वेंस है वो आप यहाँ पे देख लो एक बार, कॉलम का सीक्वेंस, ये है करंट क्वार्टर, ये है प्रीवियस क्वार्टर और ये है प्रीवियस ईयर का जून क्वार्टर, और ये ईयर एंडेड है मतलब फाइनेंशियल ईयर 23, तो इसके बारे में बात नहीं करेंगे, इन तीनों को आपस में कंपेयर करेंगे, देखेंगे क्या चीज़ें मतलब कैसा है रिजल्ट वो सब कुछ। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं टोटल इनकम के बारे में। तो टोटल इनकम यहाँ पे आप देख सकते हो और मैं फिर से इसको इधर जा, लेके जाऊँगा ताकि टोटल इनकम का लाइन दिख जाए। ओके, सो ये जो लाइन है ये है टोटल इनकम का लाइन, यहाँ पे देख सकते हो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करें 4878 से बढ़ करके 5853 पे जा चुका है। लगभग शायद नाइन नाइन फिफ्टी के आसपास या वन थाउजेंड ही कह लो राउंड ऑफ करके वन थाउजेंड का डिफरेंस है, वन थाउजेंड करोड़ का, फोर थाउजेंड एट हंड्रेड से बढ़ करके फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड पे जा चुका है। बहुत अच्छा जंप है। अगर आप परसेंटेज कैलकुलेट करोगे ट्वेंटी परसेंट जो है जंप है। तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो टोटल इनकम है उसमें काफ़ी अच्छा जंप है। अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखोगे फाइव नाइन सेवन फाइव से फाइव एट फाइव थ्री, तो यहाँ पे डिक्रीज़ हुआ है, लेकिन डिक्रीज़ जो हुआ है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे वो बहुत कम डिक्रीज़ है, मतलब ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो ओवरऑल अगर मुझ-, मुझसे पूछोगे यार टोटल इनकम कैसा लगा, टोटल इनकम इज़ फैंटास्टिक, बहुत अच्छा है, ट्वेंटी परसेंट का jump is very good jump. और फिर से आगे चलते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पे नेट प्रॉफिट के बारे में। तो यहाँ पे देख सकते हो net profit for the period, ठीक है, यहाँ पे तो इस वाले लाइन को मैं फॉलो करना है, तो इधर चलते हैं वापस से। ओके, सो यहाँ पे देख सकते हो, आ, हमें इधर देखना है, ठीक है, मतलब इस वाले लाइन को देखना है। सो यहाँ पे देख सकते हो, आ, अगर बात करें 279 मतलब लगभग 300 करोड़ से बढ़ करके 343 मतलब 345 करोड़ के आसपास ये जा चुका है। और इसमें भी एक अच्छा जंप है, बहुत अच्छा जंप है। अगर आप परसेंटेज कैलकुलेट करोगे तो 15.4 यानी मतलब लगभग समझ लो 16% का जंप है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 16% का जंप प्रॉफिट में, नेट प्रॉफिट में बहुत अच्छी बात है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपेयर करोगे फाइव सॉरी थ्री फिफ्टी नाइन से घट करके 343 हो चुका है। तो यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे डिक्रीज हुआ है, आ, लेकिन अगेन ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 15% का जंप है, नेट प्रॉफिट का, रेवेन्यू का 20% का जंप है, बहुत अच्छी बात है, मुझे तो अच्छा लगा। एक बार अगर आप ईपीएस भी देखना चाहोगे तो ये देख सकते हो, ये है ईपीएस, ये जो लाइन है ना ये इधर का ईपीएस है, ठीक है, ये जो है ये ईपीएस है। तो वन पॉइंट फोर थ्री का ईपीएस बढ़ करके वन पॉइंट सिक्स फाइव हो चुका है एंड वन पॉइंट सेवन टू का ईपीएस घट करके वन पॉइंट सिक्स फाइव हो चुका है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इंक्रीज हुआ है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे डिक्रीज हुआ है। अच्छा, अब आगे चलते हैं एंड बात कर लेते हैं कुछ इसके ओवरऑल रिजल्ट के बारे में कि कैसा रहा इसका रिजल्ट। तो year on year and quarter on quarter दोनों के बारे में ही बात करेंगे and revenue, net profit and EPS. तो देखो revenue year on year basis पे इंक्रीज हुआ है 20% से, बहुत अच्छी बात है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे डिक्रीज हुआ है। नेट प्रॉफिट 15-16% से इंक्रीज हुआ है, बहुत अच्छी बात है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे डिक्रीज हुआ है। ईपीएस का भी यही हाल है। अगर आप मुझसे पूछोगे यार ओवरऑल रिजल्ट कैसा रहा, तो मैं बोलूँगा ओवरऑल रिजल्ट मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा, वेरी गुड रिजल्ट। क्यों अच्छा लगा? अगेन यार वही रीज़न है, अगर रेवेन्यू 20% से ग्रो किया है और प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट अगर 16% से ग्रो किया है तो यार बहुत अच्छी बात है। इसमें मतलब मैं ये नहीं कह सकता कि यार नेट प्रॉफिट 20% ग्रो नहीं किया, ये मुझे अच्छा नहीं लगा, ये तो यार कुछ मेरे हिसाब से ये सही चीज़ नहीं है। बहुत अच्छा रिजल्ट है। अगर आप मुझसे ये पूछोगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इतना गिरावट है फिर भी, तो पहली बात क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे मैं फोकस नहीं करता हूँ, उसको मैं वैल्यू नहीं देता हूँ ज़्यादा, बट ज़्यादा क्या मैं वैल्यू ही नहीं देता उसको। लेकिन अगर वहाँ पे ज़्यादा डिक्रीज़ होता फिर भी एक देखने वाली बात होती, बट वहाँ पे डिक्रीज़ भी काफ़ी कम है, तो वो भी एक बात है। चलो अब आ जाते हैं टेक्निकल्स पे। तो आ, जैसे कि पता है आज सैटरडे जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, संडे फिर मंडे के दिन मार्केट ओपन होगा।
फोर्टीन ऑफ अगस्त को। तो यहाँ पे जो है क्या हो सकता है, ठीक है, मंडे के दिन इसमें अगेन पहले मैं ये कह देता हूँ कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है, मैं अपना व्यू पॉइंट बता रहा हूँ, अपना बता रहा हूँ मैं कि मुझे क्या लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे लगता है इसमें जो है कुछ पॉजिटिव हमें देखने मिलेगा, ठीक है। अब वो कितना पॉजिटिव होगा, मुझे लगता है अच्छा खासा पॉजिटिव हो सकता है। अब ये देखना है कितना पॉजिटिव होगा, लेकिन मुझे इसमें गिरावट की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं लगती है। मैं अपनी बात बता रहा हूँ, अगेन कोई रिकमेंडेशन बाय सेल करने का टिप नहीं दे रहा हूँ मैं। तो इसी के साथ एंड करेंगे वीडियो को, और मैं एक चीज़ लास्ट में ज़रूर कहना चाहूँगा, और ये चीज़ आपको समझना है कि यार अगर कंपनी के रिजल्ट अच्छे होते हैं इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी अच्छी हो गई, और अगर कंपनी के रिजल्ट्स ख़राब है इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी ख़राब हो गई, ठीक है। ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान में रखना होता है। और एंड करते हैं वीडियो को। जय हिंद एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।